नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों BSTC college allotment 2024 को लेकर आप सबके लिए इस समय की बहुत बड़ी अपडेट है। Rajasthan bstc के लिए दोस्तों पहली लिस्ट तो जारी हो चुकी है और लगभग दोस्तों चौबीस हज़ार एक सौ सत्रह विद्यार्थियों को पहली लिस्ट में कॉलेज भी मिल चुकी है। हालांकि दोस्तों इसमें से सभी छात्र कॉलेज में एडमिशन नहीं लेंगे, इसमें से भी काफ़ी सारी सीटें खाली रह जाएंगी। और इसके अलावा टोटल कितनी सीटें खाली हैं अभी दोस्तों और कट ऑफ कितनी रहेगी, सेकंड लिस्ट में कट ऑफ कितनी कम होगी, मनपसंद कॉलेज कैसे लें जिन छात्रों को कॉलेज मिल चुकी है लेकिन मनपसंद कॉलेज नहीं मिली, या तो घर से काफ़ी दूर कॉलेज मिली है या फिर दोस्तों जो कॉलेज है उसमें आप पढ़ना नहीं चाहते हैं, आपकी मनपसंद कॉलेज नहीं है, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, कॉलेज कैसे चेंज कर सकते हैं, पूरी जानकारी आपके साथ शेयर करूंगा। वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देख लेना। साथ में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो सबसे पहले यहाँ पर आप दे दे सकते हैं पी डी एल संस्था में रिपोर्टिंग की अंतिम तिथि 12 अगस्त है। 12 अगस्त तक आपको कॉलेज में डॉक्यूमेंट और फीस जमा करानी है। 13 अगस्त को सभी छात्रों का एडमिशन हो जाएगा और जिन छात्रों की फीस जमा होगी, रिपोर्टिंग होगी, उनका ही एडमिशन पक्का माना जाएगा। बाकी की दोस्तों अगर बात करें अठारह सौ तिरपन सौ सीट आपकी यहाँ पर खाली रह गई हैं जो सेकंड लिस्ट में भरी जाएंगी। हालांकि दोस्तों इस बार तीसरी लिस्ट आने के चांस मुझे कम लग रहे हैं क्योंकि दोस्तों इस बार सीट ही बहुत कम बची हुई है। पिछली बार BSTC 2023 में लगभग 2600 सीटें बची हुई थी और सीटें सीटों में बढ़ोतरी भी हुई थी तो लगभग 2800 हो गई थी। इस साल दोस्तों सिर्फ अठारह सौ तिरपन सीटें हैं और पच-, जो आपके चौबीस हज़ार के आसपास जो सीटें अलॉट हुई हैं, चौबीस हज़ार एक सौ सत्रह, इसमें से भी कुछ सीटें खाली रह जाएंगी तो आप तीन सौ से चार सौ सीटें और मान लीजिए इतनी सीटें आपकी खाली रह जाएंगी, क्योंकि कुछ ऐसे विद्यार्थी होंगे जिनको कॉलेज मिली लेकिन काफ़ी ज़्यादा दूर कॉलेज मिली है और वो अपवर्ड मूवमेंट तो कराएंगे, लेकिन आपको बता दूं उसमें भी क्या होता है कि आपका कॉलेज में एडमिशन जो होता है दोस्तों वो फिर भी सबका अपवर्ड मूवमेंट नहीं होता है। कुछ छात्रों का ही अपवर्ड मूवमेंट हो पाता है, कुछ छात्रों का, अधिकतर विद्यार्थियों का अपवर्ड मूवमेंट नहीं होता है, यानी कि कॉलेज चेंज नहीं होती है। तो ऐसे में काफ़ी सारी सीटें खाली रहेंगी, लगभग आप 2000 तो कम से कम मान के चलिए कि 2000 सीटें अभी भी आपके पास हैं जो आपकी सेकंड लिस्ट में भरी जाएंगी। एक लाख तैंतालीस हज़ार छात्रों ने टोटल काउंसलिंग कराई थी। अब काफ़ी सारे स्टूडेंट मुझे कल कमेंट कर रहे थे कि सर क्या हमें दोबारा से काउंसलिंग करानी है, जिस प्रकार से पीटीटी बीएड में हुई है, सेकंड लिस्ट के लिए दोबारा से काउंसलिंग हुई थी और थर्ड लिस्ट के भी अभी सेकंड लिस्ट अभी आई है तो थर्ड लिस्ट के भी दोबारा से काउंसलिंग होगी, तो क्या सर हमें दोबारा से काउंसलिंग करानी है, क्या हमें कॉलेज बदलवाने का मौका मिलेगा, फ्रेश चॉइस भरने का मौका मिलेगा, तो उसको लेकर भी बात करने वाला हूं। तो दोस्तों देखिए आपको बता दूं फ्रेश चॉइस भरने का ऑप्शन बोर्ड ने पीटीटी आपकी दोस्तों यहाँ पर जो बीएड का पेपर हुआ था उसकी काउंसलिंग में तो मौका दिया था सभी छात्रों को जो फर्स्ट लिस्ट में इनको कॉलेज मिली थी या फिर नहीं मिली थी, उनको सेकंड काउंसलिंग के लिए एक तो सेकंड काउंसलिंग का मौका दिया गया था, हालांकि उसके लिए एक हज़ार रुपये शुल्क लिया गया था और दोबारा से आपको फ्रेश चॉइस भरने का ऑप्शन दिया गया था। इसके अलावा दोस्तों बोर्ड ने एक और जो ऑप्शन दिया था वो ये था कि इसमें आप जो है दोस्तों इसमें री काउंसलिंग करा सकते थे, कॉलेज चेंज कर सकते थे। हालाँकि इसमें अपवर्ड मूवमेंट होगा तो री चॉइस की संभावना कम है कि आप फ्रेश चॉइस भर पाओगे या फिर दोस्तों इसमें दोबारा से आप इसमें जो है काउंसलिंग कराओगे। दोस्तों दोस्तों आपको बता दूँ, दोबारा से काउंसलिंग नहीं होती है। काउंसलिंग एक बार ही होती है, सिर्फ उसमें आप कॉलेज एडिट कर सकते हो, उसको अपवर्ड मूवमेंट बोला जाता है। फर्स्ट लिस्ट वालों को जिनको कॉलेज मिली है चौबीस हज़ार विद्यार्थियों को, वो कॉलेज एडिट कर सकते हैं। क्या बाकी के छात्र भी कॉलेज एडिट कर सकते हैं? तो उनको एडिट का ऑप्शन शायद ही मुश्किल मिलेगा। हालाँकि बारह तारीख के बाद और स्थिति क्लियर हो जाएगी। अभी दोस्तों आप अपना फीस जमा करा सकते हैं। सेकंड लिस्ट कब तक आएगी? तो दोस्तों मैंने आपको कल भी अपडेट किया था कि सेकंड लिस्ट दोस्तों आपकी जो जारी होगी वो 19 तारीख को आएगी। 19 अगस्त को बोर्ड सेकंड लिस्ट जारी करेगा, अपवर्ड मूवमेंट भी आएगा। लेकिन अगर चॉइस फिलिंग का, फ्रेश चॉइस भरने का ऑप्शन दिया जाता है आपको, हालाँकि फ्रेश चॉइस का ऑप्शन दोस्तों या तो तब दिया जाता है जब सीटें ज़्यादा बची हों, या फिर दोस्तों तब मिलता है जब आपकी यहाँ पर कॉलेज में जो एडमिशन लेने वाले विद्यार्थी हैं उनकी यहाँ पर दोस्तों कॉलेज सीटें बढ़ा दी गई हों। हालाँकि दोस्तों फ्रेश चॉइस का ऑप्शन मुश्किल ही मिलेगा दोबारा से, और दोबारा से काउंसलिंग नहीं करानी होती है। सेकंड लिस्ट जो आपने पहले काउंसलिंग कराई उसी के आधार पर निकाली जाती है। BSTC में सेकंड काउंसलिंग नहीं होती है, पीटीटी बीएड में सेकंड काउंसलिंग भी होती है, थर्ड काउंसलिंग भी होती है। यानी कि हर बार आप काउंसलिंग करा सकते हो, हर बार आपको सौ एक हज़ार रुपये देना होता है दोस्तों, चार्ज लगता है इसका, और कॉलेज भी उसमें चेंज कर सकते हो। हालाँकि फर्स्ट लिस्ट में ऑप्शन आपको दिया जाता है BSTC में कि अगर आपको फर्स्ट लिस्ट में कॉलेज मिली है तो आप अपवर्ड मूवमेंट, अपवर्ड मूवमेंट तो होता है दोस्तों कि आप कॉलेज चेंज कर सकते हो। मान लीजिए आप एक जयपुर ज़िले में रहते हो, आपको दौसा में कॉलेज मिली है, आप दौसा की जो कॉलेज है उसमें पढ़ना नहीं चाहते हो, तो पहले तो आपको उसमें फीस जमा करानी होगी, डॉक्यूमेंट जमा कराने होगी, यानी एडमिशन हो जाएगा आपका तेरह तारीख तक इसलिए मिल जाएगी। इसके बाद आप चौदह से सोलह अगस्त तक उसमें अपवर्ड मूवमेंट करा सकते हो, यानी कि कॉलेज चेंज कर सकते हो जयपुर की। अगर आपकी मेरिट के हिसाब से नंबर सही हैं तो, तो आपकी कॉलेज चेंज हो जाएगी, वरना आपको वही कॉलेज रहेगी जो आपको पहले मिली है। तो ये होता है अपवर्ड मूवमेंट, इसी को कहते हैं मनपसंद कॉलेज मिलना। अगर आपके नंबर अच्छे होते हैं तो मनपसंद कॉलेज मिल जाती है। हालाँकि बहुत ही कम छात्रों का अपवर्ड मूवमेंट हो पाता है दोस्तों। बाकी सेकंड लिस्ट की अगर मैं बात करूँ दोस्तों, तो सेकंड लिस्ट बोर्ड आपकी उन्नीस तारीख को जारी करेगा। सेकंड लिस्ट के लिए आपको कुछ नहीं करना है। सेकंड लिस्ट के लिए दो हज़ार के आसपास सीटें बची हुई हैं और विद्यार्थी अभी काफ़ी ज़्यादा बचे हुए हैं। एक लाख तैंतालीस हज़ार में से चौबीस हज़ार छात्रों को कॉलेज मिल चुकी है। तो बाकी के जो विद्यार्थी हैं लगभग आपके एक लाख उन्नीस हज़ार के आसपास विद्यार्थियों को अभी भी लिस्ट का इंतजार रहेगा, जो लिस्ट बोर्ड यहाँ पर जारी करेगा BSTC की सेकंड लिस्ट। हालाँकि उसमें से एक लाख उन्नीस हज़ार में से सिर्फ दो हज़ार सीटें ही हैं और जहाँ तक संभावना है दोस्तों इस बार दो ही लिस्ट में सीटें भर जाएंगी। अगर दूसरी में भी नहीं भरती हैं तो तीसरी आखिरी लिस्ट आएगी। हालांकि इस बार दोस्तों ज़्यादा छात्रों ने काउंसलिंग कराई तो दो लिस्ट ही मुश्किल से जारी होंगी। पहली लिस्ट तो जारी हो चुकी है, दूसरी लिस्ट उन्नीस तारीख को आएगी। इसके लिए कुछ नहीं करना है। आप थोड़ा मैं कट ऑफ को लेकर डिस्कस कर लेता हूं दोस्तों। तो आपको बता दूं दोस्तों फर्स्ट लिस्ट में जो कट ऑफ गई है मैंने आपको सबको बता रखा है। जनरल में जो कट ऑफ गई है चार सौ इकतालीस गई है जनरल में।
और अगर मैं बात करूं दोस्तों यहाँ पर चार सौ इकतालीस जनरल में गई है, ओबीसी की चार सौ पैंतीस के आसपास कट ऑफ गई है और फीमेल की चार सौ उनतीस गई है ओबीसी में और जनरल की चार सौ पैंतीस गई है फीमेल में, ईडब्ल्यूएस की चार सौ छब्बीस तक हो गया है आपका और फीमेल की मुझे नहीं पता है दोस्तों अभी। और इसके अलावा एमबीसी में भी 423 तक हो गया है दोस्तों सिलेक्शन, यानी कि 420 प्लस ही कट ऑफ गई है। हालांकि एसटी कैटेगरी में कम नंबर पर सिलेक्शन हुआ है, 400 तक सिलेक्शन हो गया है एसटी कैटेगरी में, उससे कम पर भी हो गया है। संसद वाले कुछ छात्र हैं तो आपको बता दूं संसद की जो कट ऑफ गई है 375 प्लस गई है फर्स्ट लिस्ट की कट ऑफ मेल कैंडिडेट की, फीमेल की उससे कम रही है जनरल की, बाकी सभी आप पाँच पाँच नंबर का अंतर रहता है। अब सेकंड लिस्ट में कट ऑफ कितनी जाएगी, तो सेकंड लिस्ट में दोस्तों आपकी जो कट ऑफ है तीन से छः नंबर कम होगी, ज़्यादा कट ऑफ कम नहीं होगी, तीन या छः नंबर ही कट ऑफ कम होगी सेकंड लिस्ट में। अपवर्ड मूवमेंट के लिए चौदह से सोलह तारीख तक आप करोगे, उन्नीस अगस्त को आपकी सेकंड लिस्ट आएगी अपवर्ड मूवमेंट के साथ। तो उन्नीस तारीख को दोस्तों क्लियर हो जाएगा किसको कॉलेज मिलेगी किसको नहीं मिलेगी। बाकी दोस्तों जिनको कॉलेज नहीं मिलेगी उनके तीन हज़ार रुपये अकाउंट में वापस डाले जाएंगे पैंतालीस दिन के अंदर। जब आपने काउंसलिंग कराई होगी तो आपसे अकाउंट नंबर मांगा गया होगा, ऑटोमेटिक पैसे आ जाएंगे। अगर फॉर्म भरवाया जाता है तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा, हालांकि ऑटोमेटिक ही आए क्योंकि पहले ही आपका अकाउंट नंबर ले लिया है। आपका नहीं होगा तो आपने अपने माता पिता का लगाया होगा, उनके में आ जाएंगे, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी दोस्तों फ्रेश चॉइस बनने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। अगर सीटें बढ़ जाती हैं इसी बीच में, मान लीजिए उन्नीस तारीख से पहले बोर्ड सीटें बढ़ा देता है, जो नई कॉलेज जुड़ जाती हैं प्राइवेट कॉलेज, क्योंकि दोस्तों नए ज़िले बने हैं तो कॉलेज को अगर मान्यता मिल जाती है तो दोस्तों आपकी यहाँ पर सीट बढ़ जाएंगी, तो आपको दोबारा से सभी छात्रों को काउंसलिंग कराने का मौका मिलेगा। वो भी छात्र काउंसलिंग करा पाएंगे जिन्होंने तीन हज़ार रुपये देकर काउंसलिंग नहीं कराई थी। लेकिन वो स्थिति तब होती है जब आपकी कॉलेज बढ़ती हैं, वरना दोस्तों आपका जो पहली लिस्ट में आपने काउंसलिंग कराई उसी के आधार पर आपकी सेकंड लिस्ट निकलेगी, दोबारा से काउंसलिंग नहीं करानी होती है।